Gurudev Suresh Shrimali जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी प्रबुद्ध नवीन दर्शकों, स्वागत है आप सभी का आज के हमारे इस विशेष कार्यक्रम जिस पर मैं बताऊंगा अगस्त महीना हम सब का कैसा जाएगा। शुरुआत करेंगे mesh Rashi से। सबसे पहले यह जानना जरूरी है कि राशिफल हम तैयार कैसे करते हैं। आपकी इस महीने की मैं कुंडली बताता हूं, कौन से प्लैनेट है जो अपनी पोजीशन को चेंज करें और कैसे योग और कैसे दोष बन रहे हैं। एक नजर आपकी इस महीने की कुंडली पर। mesh Rashi की यह कुंडली है। इसमें फिफ्थ हाउस जो कि एजुकेशन और संतान से सुख का होता है, उसके लॉर्ड होकर सूर्य विराजमान रहेंगे फोर्थ हाउस में, 16 अगस्त तक रहेंगे और वो बुध के साथ बुध आदित्य योग बनाएंगे। लेकिन राहु के साथ भी सुख भाव में ग्रहण दोष का भी एक नुकसान रहेगा। खुशी इस बात की है कि 17 अगस्त से महीने के अंत तक सूर्य पंचम भाव में घर वापसी करेंगे अपने घर में। बुध थर्ड हाउस जो कि पराक्रम का होता है और सिक्स हाउस जो कि हमारे दुश्मनों का होता है, रोग का होता है, उस भाव के लॉर्ड होकर सुख भाव में रहेंगे। यहां पर यह बात बता दूं कि राहु के साथ ये जड़त्व दोष बनाएंगे। जहां तक हम शुक्र की बात करें तो धन भाव और कुटुंब भाव के लॉर्ड और साथ में पति पत्नी और व्यापार भाव के लॉर्ड होकर 1 तारीख से लेकर 30 अगस्त तक वो सिक्स हाउस में रहेंगे, रोग भाव में नीच राशि के बड़ा वीक पॉइंट है। लेकिन जाते जाते 31 अगस्त को सेवंथ हाउस में मालवीय नामक राजयोग बनाएंगे और बृहस्पति के साथ शंख योग। इस पूरे महीने फोर्थ हाउस में राहु रहेंगे, सेवंथ हाउस में बृहस्पति रहेंगे, नाइन्थ हाउस में आपके शनि रहेंगे, टेंथ हाउस में यहां पर मंगल रहेंगे, वो भी उच्च राशि के जो रोचक और कुल दीपक योग बनाएंगे। यहां यह स्पष्ट कर दूं कि मंगल केतु के साथ अंगारक दोष भी बनाएंगे। चंद्रमा की बात अगर करें तो 10 और 11 तारीख को यह फोर्थ हाउस में अमावस्या और ग्रहण दोष का प्रभाव रहेगा। 16 और 17 तारीख को सेवंथ हाउस में बृहस्पति के साथ महान राजयोग गज केसरी योग बनेगा। 21 और 22 तारीख को नाइन्थ हाउस में शनि के साथ विष दोष बनेगा। 24 25 माफ करेगा 23 24 25 तारीख को टेंथ हाउस में मंगल के साथ तो महालक्ष्मी योग बनेंगे, लेकिन केतु के साथ ग्रहण दोष भी बन जाएगा। इस महीने कुछ अलर्ट रहने की डेट्स में दे रहा हूं जिसमें हो सकता है कुछ मानसिक अशांति हो जाए, क्योंकि चंद्रमा इसके पूरे कारण बनेंगे। 1, 2, 28 और 29 अगस्त को बारहवें चंद्रमा रहेंगे, वीक पॉइंट है। 10 और 11 अगस्त को चौथे और 18, 19 अगस्त को आठवें चंद्रमा, हो सकता है कुछ आपको तकलीफ और मानसिक अशांति दे दे। इस महीने को हमें हमें अगर जीना है और ज्यादा मजबूत और यादगार बनाना है तो एक गुरु मंत्र मैं आपके लिए लेकर आया हूं। जब तक किसी काम को किया नहीं जाता है तब तक हम सबको वो असंभव ही लगता है। इसलिए शुरुआत करिए और इस महीने कुछ नया शुरू कीजिए।
सबसे पहले मैं बात करूंगा MESH Rashi वाले लोगों की अगस्त महीने में बिजनेस और वेल्थ की पोजीशन कैसी रहेगी। देखिए, महीने की शुरुआत कोई नया कार्य आरंभ करने के लिए आप इनिशिएटिव ले सकते हैं, यानी पहल कर सकते हैं। आपको जो भी मिलना है वो अवश्य मिलेगा। हाँ, अपना प्रयास निरंतर जारी रखना होगा। व्यवसाय के दृष्टिकोण यानी बिजनेस के दृष्टिकोण से अच्छा फल मिलने वाला है। गर्मी खत्म हो रही है, सर्दी अभी आने में वक्त है। अगस्त का महीना थोड़ा मानसून का होता है। जिनका काम मानसून से रिलेटेड है उनको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा, लेकिन जिनका काम मानसून में नुकसान दे सकता है उनको परेशान दे सकता है। ये जरूर है कि नया कोई प्रॉपर्टी का सौदा आपका हो सकता है। कोई गलत काम बिल्कुल भी आपको नहीं करना है, वैसे भी नहीं करना चाहिए, नहीं किसी दूसरे के काम में दखल देनी चाहिए, क्योंकि नुकसान दे सकता है यह ग्रहण दोष। कारोबार में थोड़ी सी सावधानी रखने से आपका जो इन्वेस्टमेंट किया हुआ है वो बेटर हो सकता है। इस महीने मैनेजमेंट और अपने अकाउंटिंग की चाबी खुद के पास रखनी है। किसी पर विश्वास इन दो पर नहीं करना है, वरना निवेश किया हुआ लाभ नहीं दे पाएगा। जो भी हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो इस महीने आपको विशेषज्ञ की सलाह लेकर ही करना चाहिए। शेयर का काम बिल्कुल भी इस महीने नहीं करना, उतार चढ़ाव की वजह से आपको नुकसान होगा, फायदे की जगह नुकसान करीब करीब हो सकता है। 11 और 22 तारीख को विशेष सावधानी रखें, चाहे वो कोई प्रॉपर्टी है, चाहे वो आप तरक्की कर ट्रैवल कर रहे हैं, नया इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, कुछ भी आप काम कर रहे हैं, स्पेशल ध्यान रखें। धन संपत्ति के मामले में यह मंथ मिला जुला रहेगा। यदि आप पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे हैं तो मैं आपको यह सलाह दूंगा कि 30 तारीख तक नाम ही न लें। 31 तारीख को जैसे ही पार्टनर के घर में शंख योग शुक्र बनाएंगे, लाभ मिलने के संकेत मिल जाएंगे। आपका कठिन परिश्रम ही आपको आपके व्यवसाय में सफलता दिलाएगा। ध्यान रखें, वैसे भी सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। जॉब और प्रोफेशन की अगर हम बात करें तो नौकरी में आप काफी व्यस्त रहेंगे इस महीने, क्योंकि मंगल बहुत स्ट्रांग है। लेकिन अंगारक दोष की वजह से मैंने पिछली बार भी बताया था आपको कि आपको अपने सबॉर्डिनेट से विशेष सावधान रहना पड़ेगा। इस दुनिया में जिसको हम कल युग कहते हैं, इसमें लोग अपने दुख से तो कम दुखी और आपके सुख से ज्यादा दुखी है। तो किसी वजह से आपको धोखा देना, ऑफिस में किसी एम्प्लॉय से झगड़ा हो जाना, बॉस से कुछ कहा सुनी हो जाना और जॉब को जॉब का चले जाना, जॉब से फायर कर किया जा सकता है। इसके लिए आपको कड़ा परिश्रम और सिर्फ अपने काम पर ध्यान देना ही सबसे बढ़िया काम रहेगा, फॉर्मूला रहेगा। जहां तक हो सके अपने कार्य क्षेत्र की जिम्मेदारियों को सोचें और उसे पूरा करें। अपनी जिम्मेदारियों से इस महीने भागने पर आपको नुकसान होगा, क्योंकि आपकी यह मेहनत अवश्य रंग लेकर आएगी। इसके लिए आपको कठिन परिश्रम करना ही होगा। किसी बड़े अधिकारी या किसी ऑफिसर की मदद से आपकी नौकरी में चार चांद लग सकते हैं। आपको बैठे बैठाए किसी मंगल या शुक्रवार को नई नौकरी का ऑफर मिल सकता है, या कोई ऐसा ऑफिसर या कोई ऐसा इंसान आपको मिल जाएगा जो आपको नौकरी ऑफर कर सकता है। 17, 23 और 25 तारीख को आपको अपने बॉस से बात करनी चाहिए अपने प्रमोशन के लिए, वेतन की वृद्धि के लिए, या कोई भी आप खुशी शेयर करना चाहते हैं या कुछ भी ऐसा है, तो ये डेट आपके लिए अच्छी रहेगी, जिससे आप अपने सबॉर्डिनेट से सामंजस्य बनाकर एक ऑफिस के डेकोरम को, एक ऑफिस के एनवायरनमेंट को बहुत खूबसूरत करने के लिए आपके अंदर काबिलियत भी है और वो आप कर भी पाएंगे। आपका कोई भी कलीग आपकी सफलता देखकर जलन जरूर रखेगा, उसे अपना काम करने दीजिए। आपको अपनी मदद उसके साथ जारी रखनी चाहिए। ऑफिस की समस्या पर बात करते समय अपना कोई भी भेद बिल्कुल भी नहीं खोलना चाहिए, स्पेशली किसी महिला के साथ, वरना आप ब्लैकमेल के शिकार हो सकते हैं। आपकी निजी जिंदगी की बातें लोगों के हंसी का माहौल बना सकती है। काम धंधे को लेकर आप यात्रा जरूर करेंगे, इन यात्राओं से आपको लाभ भी मिलेगा, लेकिन मैनेजमेंट और प्लानिंग परफेक्ट करनी चाहिए आपको। इस महीने हमारी सभी माताओं, बहनों और महिलाओं के लिए कैसा रहेगा? देखिए, महीने की शुरुआत में पारिवारिक जीवन में कुछ कलह हो सकती है। इस महीने आपको माँ के, आपके माता जी को कोई कष्ट हो सकता है, माँ के सुख में कोई कमी आ सकती है या माँ को खुद को कोई तकलीफ हो सकती है। सभी रिश्तों में श्रद्धा और विश्वास रखना होगा। अगर आप किसी प्रकार की जलन की भावना रखती हैं तो ग्रहण दोष आपके सुख भाव में होने की वजह से आपकी इज्जत में कोई लांछन लगा सकता है। आपके परिवार में किसी की बीमारी या किसी शोक संदेश भी आपको मिल सकता है। अगर ऐसा कोई है बीमार व्यक्ति तो जरूर उससे मिलना चाहिए, मेल जोल बनाए रखना चाहिए, अन्यथा रिश्तों में खटास आ सकती है। गुस्सा और अविश्वास आप आपको इस महीने जरूर रहेगा। इससे आपके जलन की भावना भी हो सकती है, जिससे आपके परिवार हो या बच्चे या फिर पति पत्नी के संबंध में कमजोरी आ सकती है। तो अपने दृष्टि को हमेशा अच्छा रखें, खुशी का माहौल बनाने की कोशिश करें, हर पल खुशी फैलाइए और जहां पर नेगेटिविटी दिखती है वहां से फटाक से भाग जाइए। धैर्य का मंत्र इस महीने देना चाहूंगा। इस वजह से आपके गुस्से और आपके डिसीजन लेने में, फैसला लेने में बहुत मदद ये धैर्य कर सकता है। सब कुछ अनुकूल करने के लिए आपको अपने अंतर्मन में झांकना पड़ेगा। कोशिश करें कि आप हर रोज नहीं तो सोमवार, गुरुवार और शुक्रवार को कम से कम दो घंटे का मौन रखना चाहिए। आप अपने किसी भी प्रकार के इन्वेस्टमेंट, अगर आप एंटरप्रेन्योर हैं, आप किसी प्रकार का काम करती हैं, तो जो मैं बाकी आपको विश्लेषण बता रहा हूं वो आपके काम करेंगे। पिता के साथ विचारों की लड़ाई इस महीने हो सकती है। 10, 11, 22 तारीख को विशेष सावधान रहना चाहिए। इस समय विशेष में ज्यादा कोई पार्टीज या किसी वाद विवाद में फंसने से बचना चाहिए। अविवाहित लोगों के लिए अच्छे रिश्ते की संभावनाएं बन रही है, क्योंकि ये भोलेनाथ का महीना है। जैसे माता पार्वती और भोलेनाथ का ब्याह श्रावण मास उन दोनों को बहुत पसंद है और उन दोनों की जोड़ी वैसी ही आपके ब्याह की जोड़ी भी अब बनने वाली है। परिवार के साथ कड़ी मेहनत करने के साथ आपको लाभ मिलेगा और धार्मिक यात्रा करना नहीं भूलें। हो सके तो किसी शिवालय में जरूर जाएं या द्वादश ज्योतिर्लिंग में से किसी एक ज्योतिर्लिंग की सोमवार को जरूर दर्शन करना चाहिए, जिससे आपके दाम्पत्य जीवन को अच्छा मिल सके।
हो सके तो इस महीने आपको गौरी शंकर रुद्राक्ष जरूर पहनना चाहिए। हमारे प्यारे स्टूडेंट्स और संतान से सुख वाले लोगों की बात करेंगे। जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उसकी तैयारी में जुटे हुए लोगों को स्पेशल मेहनत करने की सलाह दूंगा। चैलेंज को एक्सेप्ट करिए और अपना ध्यान पूरा लगाइए। सूर्य गवर्नमेंट जॉब के लिए बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन वो ग्रहण दोष में ग्रसित है, इसलिए 16 तारीख तक आपको बहुत अलर्ट रहना चाहिए। उसके बाद रिलैक्स हो जाना चाहिए, कड़ी मेहनत करनी चाहिए, जल्दीबाजी या शॉर्टकट के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। हालांकि जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भाग लेने वाले सभी लोगों के लिए अनुकूल समय 16 तारीख के बाद ही है। शिक्षा में कोई विशेष अगर आपको आप चेंज करना है, मान लीजिए आपको ट्यूटर चेंज करना है, सब्जेक्ट चेंज करना है, कुछ भी आप चेंज करने के बारे में सोच रहे हैं, 16 तारीख के बाद करें। उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए विद्यार्थी लोगों को, जिनका अगस्त सितंबर का महीना बहुत अच्छा होता है, जो लोग विदेश पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं, उनका एडमिशन बेहतर जगह हो सकता है। जितना स्ट्रेस था वो सब खत्म होने वाला है, क्योंकि आने वाला समय आपके लिए बेहतरीन दिख रहा है। अगर आप विदेश में पढ़ने का मन बना रहे हैं तो समझ लीजिए कि माता पिता को कोई भी कष्ट मिल जाए, लेकिन आपका काम माता पिता जरूर कर पाएंगे। माता पिता के चरण स्पर्श और उनके, उनका आशीर्वाद देना ना भूलें, क्योंकि उससे उनको खुशी बहुत मिलेगी। 16, 24 और 25 इन तीन तारीखों में कुछ सुबह शुभ समाचार आपको जरूर मिल सकते हैं, इसलिए निश्चिंत रहिए। पढ़ाई में पूरा ध्यान लगाइए। ग्रहण दोष आपको बार बार डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करेगा, लेकिन आपके अंदर वो काबिलियत है, क्योंकि मंगल स्ट्रांग है, निकल जाओगे आप। हेल्थ एंड हमारे एनिमीज की बात करें, देखिए स्वास्थ्य की दृष्टि से आपको पेट और गुप्तांग, महिलाओं को यूट्रस ओवरी की तकलीफ, पुरुषों को गुप्तांग में तकलीफ हो सकती है, आपको यूरिन में तकलीफ हो सकती है, कोई इन्फेक्शन दे सकता है। लीवर, किडनी, इंटेस्टाइन की अगर पहले से कोई तकलीफ है तो परेशानी दे सकता है। फूड पॉइजनिंग होना, गलत खाने की वजह से आपको नुकसान होना, एलर्जी होने के पूरे संभावना है। आईसाइड में किसी भी प्रकार का रोग होने के चांसेस बन रहे हैं। मन से भले ही आप बीमार, मन शरीर से भले ही आप बीमार ना हो, लेकिन मन से बीमार मत होइएगा, इसलिए क्योंकि चिंता आपको कुछ दे सकता है। <clears throat> देखा जाए तो पेट से संबंधित समस्याएं सबसे ज्यादा परेशान करेगी। जोड़ों में दर्द हो, आंखों में तकलीफ हो, सर दर्द की बीमारी आपको जरूर हो सकती है। अगर आपको पहले से ही है तो इसको निजात पाइए, नहीं है तो नींद प्रॉपर लीजिए, समस्या काफी हद तक कम हो जाएगी। मौसम परिवर्तन होने की वजह से 10, 21 और 22 तारीख को विशेष सावधानी रखें, स्पेशली गाड़ी चलाते वक्त, वरना चोट की संभावना बन सकती है। दुश्मन इस महीने कोई और नहीं बल्कि आपकी खुद की नकारात्मकता, आपकी जो लापरवाही आपका दुश्मन बन सकती है। इसलिए खुद का ख्याल रखें, क्योंकि लोग आपके इंतजार में बैठे हैं। बहुत सारी खुशियां उनको मिलने वाली है आपकी वजह से। आप अपना ख्याल रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। कुछ मैं अब आपको उपाय बताऊंगा जिसका सहारा लेकर आप इस महीने को यादगार बना सकती हैं।
दो और पंद्रह अगस्त को नाग पंचमी के दिन ओम भुजंगेशाय विद्महे सर्पराजाय धीमहि तन्नो नागः प्रचोदयात्, ये मंत्र जरूर आपको एक माला पढ़ना चाहिए, नहीं तो ग्यारह माला पढ़ें। ग्यारह अगस्त को हरियाली अमावस्या के दिन शिवलिंग पर गाय के दूध से अभिषेक करना नहीं भूलें। हो सके तो परिवार सहित करें और गौ माता की सेवा के लिए प्लास्टिक का त्याग करिए। जितना अच्छा कर सकती हूं उतना अच्छा करिए। छब्बीस अगस्त को सभी के लिए रक्षाबंधन का दिन बहुत अच्छा रहेगा। बहन को जिंक धातु की बनी हुई कोई भी वस्तु देना चाहिए, जैसे कोई शॉपिंग गिफ्ट के रूप में दे सकते हैं। लाल रंग की वस्तुएं इस दिन इस महीने दान करना चाहिए। लाल रंग की ड्रेस, इलेक्ट्रॉनिक वस्तुएं आपको उपहार स्वरूप किसी को जरूर देना चाहिए, चाहे वो कोई भी गरीब हो। श्रावण के सोमवार आएंगे, उसमें शिवलिंग पर अभिषेक करना न भूलें। ओम नमः शिवाय का जाप करें। हो सके तो महिलाओं को गौरी शंकर रुद्राक्ष और पुरुषों को एक, तीन और पांच मुखी रुद्राक्ष जरूर पहनना चाहिए। मैंने पूरी कोशिश की है कि आपके राशिफल को, आपकी जिंदगी को बेहतर बनाने के लिए राशिफल को बेहतर तरीके से पेश कर सकूं, पेश कर सकूं। अब आपको बस इसका अनुसरण करना है। कोई समस्या है तो मैं हूं आपके लिए। आप हमें यूट्यूब पर फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स लिखिए। अपनी समस्याओं के समाधान के लिए हमारे जोधपुर कार्यालय में कभी भी आप फोन कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मुझे अपनी वाणी को यही विराम देने के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।
Gurudev Suresh Shrimali जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
मेरे प्रिय शिष्यों और सभी प्रेमी दर्शकों, आपकी समस्याओं का समाधान और सवालों के जवाब देने के लिए मैं हमेशा प्रयासरत रहता हूं। आप में से ज्यादातर लोग मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं, तो उनके लिए आपके शहर या नजदीकी शहर की मैं कुछ डेट्स दे रहा हूं, जहां पर आप मुझसे वो सब कुछ जान पाएंगे जो आपके लिए जानना जरूरी है। समस्या चाहे कोई भी हो, लेकिन हमारे सभी ऋषि मुनियों ने हर समस्या का समाधान खोज निकाला है। तो आप आइए अपनी समस्या लेकर और मैं आता हूं आप तक समाधान लेकर। कुछ डेट्स मैं अभी आपको बता रहा हूं, जहां पर अगर आपका मिलना संभव हो तो एंड में बताए गए नंबर पर संपर्क करके आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। चौदह जुलाई हैदराबाद, पंद्रह जुलाई बंगलुरु, बीस जुलाई दिल्ली, इक्कीस जुलाई गुड़गांव, बाईस जुलाई लखनऊ, अट्ठाईस जुलाई मुंबई, उनतीस जुलाई पुणे, तीन अगस्त जयपुर, चार अगस्त दिल्ली, पांच अगस्त चंडीगढ़, दस अगस्त मुंबई, ग्यारह अगस्त इंदौर और बारह अगस्त को अहमदाबाद में आप सभी मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं।
इसके लिए आपको मैं कुछ नंबर दे रहा हूं जहां पर आप संपर्क कर सकते हैं। 0291-2799000 मोबाइल नंबर है 9314728165। मुझे आप सभी का इंतजार रहेगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार।
सावन माह में संपन्न करें महाकालेश्वर शिव शक्ति साधना। समस्त शिव साधनाओं का मिश्रण है। इस साधना से प्राणी सभी परेशानियों से मुक्त होकर सभी धर्मों, सभी रहस्यों को देख व समझ लेता है। यह साधना अकारण बाधा, संतान सुख, व्यवसाय दोष से मुक्त कर आपको महाकाल का आशीर्वाद देगी, जो अनंत है, चीर है, निर्बाध है, क्योंकि शिव इस सृष्टि का परम सत्य है। यदि आप भी रोग, ऋण, शत्रु, नौकरी, संतान सुख, दाम्पत्य जीवन की परेशानियों से ग्रसित है, तो इन सभी परेशानियों का सटीक समाधान है सर्वबाधा निवारक महाकालेश्वर शिव शक्ति साधना। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291-2432625, 9829026625, 8955896625। Email info at the rate graho ka khel dot com dot I N, website W W W dot grahon ka khel dot com dot I N.